सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा निव चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुच जाएं तीपक लखे रहा है कैसे क्या गटना हो गई है यह ग्राम पचनिही से तो साफिस आ रहा है थे तिल्टिव में बाप बेटा विक्की गाड़ी में थे तो जब बरगाहनी अब पचनिही की बीच में पहुंचे तो एक किसी वाहन आकर के आगे सी पचला जिसकी दोनों की ही तर दोनों के पार्टियों के वहां ते बालास लेकर यहां रख दिया अखिलकर वहां लास पारी रोखी तो पस बाहन पकड़ा जाता तो अब इनकी अब तक कोई अच्छा यह बता ही क्या उमर रही होगी इनकी अटावन साल है पिता के उमर है रमसरूपक की एटीशा लाइश क्या नाम है आपका देवनात लखेरा देवनात लखेरा जो मेरे तक है उनका क्या नाम है श्री रमसरूप लखेरा पोस्ट में पचनेवी में पचनेवी से जा रहे थे ड्यूटी बांदा पोस्टाफिस करते थे साथ में चोटा भाई भी था चोटे भाई का क्या नाम था दीपक लखेरा कहां जा रहे थे यह दाग घर आ रहे थे दूटी करने पीता जी चला नहीं पाते थे कम चला पाते थे तो चला के लाता था और रास्ते मुन कर एक्सिडेंट हो चुका है महीं हाट उस पोस्ट मर चुके हैं वो समर मर गए हुए क्या कुछ जानकारी मिलि किसने टक्कर मारे क्या है अभी दूनाएं मिली कि मीलेगा तो कुछ इश्य करेंगे मामले की कहीं कारवाए करिदो है अभी कुछ नहीं किया अजदिनायम का 26 को ग्राम पच्छने ही के निवासी राम सुरूप और दीपक कुमार जिसमें राम सुरूप पिता हैं और दीपक कुमार फुत्र हैं ये दोनों अपनी मौपेड से बादा आ रहे थे और बरगहनी के पास पहुंचे उसी समय पीछे से उनको एक वाहन एक टकर मार दी जिससे उनको काफी गंभीर चोटे आई और उनकी मौके पर ही मृत्यूर हो गई इस समय में पुलिस उनका पियम पंचायद नमा करवा रही है और वाहन की तलास की गई वाहन अभी तक नहीं प्राप्ट हो सका है और पुलिस उसमें कारवाई कर रही है इस समंद में पुलिस ने मुकर्मा दर्श कर लिया है और बाकी शेस का रिवाई चल रही है शेब रही अब लोग का रिवाई इसमें पूर कर लेंगे सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा निव चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुच जाएं